हेलो दोस्तों, मैं उदय डागर आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel exam news by Uday sir में। दोस्तों, आप सभी को पता है कि दो ही बड़े एग्ज़ाम हैं, एक तो आपका सीईटी का और एक ग्राम सचिव पटवारी कैनाल पटवारी का। बाकी बहुत सारी भर्तियां हैं, लेकिन इसमें सबसे ज़्यादा यानी कि युवा हम कह सकते हैं या फिर स्टूडेंट हम कह सकते हैं या फिर मेहनत करने वाले बच्चे भी हम कह सकते हैं। देखो, आपके बार बार मैसेज आ रहे हैं कि सर हमारा डाउट क्लियर करें कि ग्राम सचिव पटवारी कैनाल पटवारी का जो एग्ज़ाम है वो सीईटी के साथ होगा या अलग होगा। तो मैं आपको बता रहा हूँ, मैंने अभी कुछ दिन पहले लगभग यानी तीन चार दिन पहले वीडियो डाली थी कि अभी क्लियर नहीं है कि भाई सीईटी के साथ आपका एग्ज़ाम होगा। लेकिन आज जो बड़ी खबर आई है, जो हमें जानकारी मिली है, यानी कि इस एग्ज़ाम को लेकर आपकी मीटिंग होगी और वो मीटिंग का जो समय हम आपको बता रहे हैं लगभग 10 से 12 तारीख तक वो मीटिंग हो जाएगी। जो जानकारी मिल रही है उसके अकॉर्डिंग हम आपको बता रहे हैं, तो वहाँ से क्लियर हो जाएगा कि आपका एग्ज़ाम सीईटी के साथ होगा या फिर अलग होगा। और जहाँ तक उम्मीद है, जो भी हमें जानकारी मिल रही है, आपका जो एग्ज़ाम है वो सीईटी से अलग होने के पूरे पूरे चांस है। अभी मैं इसके ऊपर क्लियर जानकारी नहीं दूंगा और वो भी एक या दो दिन में हम बिल्कुल क्लियर कर देंगे। जितनी अभी जानकारी मिली है उसके अकॉर्डिंग हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं और सबसे पहले जानकारी दे रहे हैं। उस समय भी हमने आपको सबसे पहले जानकारी दी थी कि भाई अभी थोड़ा सा वेट करें, एक वीक का समय थोड़ा सा दें, सारी जो डाउट हैं जो भी हैं वो आपके क्लियर हो जाएंगे। धीरे धीरे जो कंडीशन है वो सामने आ रही है और मैं बिल्कुल कह सकता हूं कि लगभग बारह तारीख तक मानकर चलें आपका जो भी डाउट है वो क्लियर होने के पूरे पूरे चांस है, क्योंकि एक मीटिंग होगी। वैसे तो एक मीटिंग आपकी आठ तारीख को भी है, देखते हैं अब क्या डिसीजन यानी कि निर्णय लेती है सरकार। तो फिलहाल के लिए बस इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो आप इसे लाइक और शेयर कर सकते हैं। और मैं फिर से कह रहा हूँ, हथियार बिल्कुल न डालें, एग्जाम की तैयारी करते रहें, बस इतना ही कहूँगा। और जो मेहनत करने वाले बच्चे हैं उनके लिए बस इशारा ही काफ़ी है, क्योंकि वो अच्छे और यानी कि पढ़ने वाले युवा होते हैं और वो दिन रात मेहनत भी करेंगे। तो फिलहाल के लिए बस इतना ही। और आप सभी ने इस वीडियो को यहाँ तक देखा, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।